Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बताएंगे कि आप अपने Gmail I'd Ka Password Change kaise kar सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप अपने Gmail I'd Ka Password Change करना चाहते हैं तो इस video को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, Gmail I'd Ka Password Change करने के लिए आपके मोबाइल में जो Gmail app है उसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे हम Gmail app को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको लोगो शो करेगा, लोगो पे क्लिक कर देना है। लोगो पे क्लिक करने के बाद गूगल अकाउंट लिखा आ रहा है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा, यहाँ पे लिखा आ रहा है पर्सनल इन्फो, पर्सनल इन्फो पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा पासवर्ड। तो पासवर्ड पे आपको क्लिक कर देना है। पासवर्ड पर जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहीं से आप अपने पुराने पासवर्ड टैप करके नया पासवर्ड सेट कर सकते हैं। अगर आप अपने Gmail I'd Ka Password भूल चुके हैं तो यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके फॉरगेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम Gmail I'd Ka Password tap कर देते हैं। जो पुराना पासवर्ड है वही पासवर्ड आपको यहाँ पे टैप करना है। तो जैसा कि फ्रेंड्स, यहाँ पे हम पुराना पासवर्ड टैप कर चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे न्यू पासवर्ड आपको टैप करना है, जो आप नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं Gmail I'd का। तो यहाँ पे नया पासवर्ड हम टैप कर देते हैं। फ्रेंड्स, न्यू पासवर्ड टैप करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे में आना है। यहाँ पे आपको मिलेगा कंफर्म न्यू पासवर्ड। तो फिर से आपको वही पासवर्ड टैप कर देना है जो आपने ऊपर फिलअप किया है, वही फिर से आपको न्यू पासवर्ड कंफर्म पासवर्ड होता है, दोबारा आपको टैप करना होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम फिर से कंफर्म पासवर्ड टैप कर चुके हैं। इसके बाद चेंज पासवर्ड पे क्लिक करते हैं। चेंज पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ से देख सकते हैं योर पासवर्ड इज सक्सेसफुली, यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पे सक्सेसफुल यहाँ पे, अ, पासवर्ड मेरा हो चुका है चेंज। तो फ्रेंड्स यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा पासवर्ड जो कि चेंज हो चुका है। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको यह video पसंद आया हो। video पसंद आए तो video को कीजिए लाइक और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को subscribe करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा कोई भी नया video आए तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले video में।